Hello students, welcome to our channel Waves of Mathematics. This is Poonam your math teacher. और आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए आपके पास क्या है, why is tossing a coin considered to be a fair way of deciding which team should get the ball at the beginning of the of a football game. ठीक है, देखो ये गेम कौन सा आपके पास फुटबॉल गेम है। इसमें देखो कोई भी एक गेम होता है जब उसमें दो टीम होती है तो उसमें टॉस क्यों किया जाता है, ये चेक करने के लिए कि पहले किसका टर्न आएगा। तो जो भी उन्होंने कंडीशन रखी होती है उसके अकॉर्डिंग हम टॉस करते हैं। ठीक है, तो उसमें उसको आप इस केस में आपके पास ये आपके पास कैसा इवेंट रहेगा, इक्वली लाइकली रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि जब आप कॉइन को टॉस कर रहे हैं तो आपको डेफिनेटली पता है कि जब उसको टॉस करने जा रहे हैं तो उसमें या तो आपके पास हेड आएगा या आपके पास टेल आएगा। इन दोनों में से फिफ्टी परसेंट चांस है हेड आने के और फिफ्टी परसेंट चांस है टेल आने के। तो एक गेम को मतलब फेयर वे कैसे बोल सकते हो आप, किस वजह से कह सकते हो कि हम ऐसा क्या करें कि बिल्कुल फेयर गेम वो खेला जाए। तो उसके लिए हम टॉस करते हैं कि ये नहीं होना चाहिए कि पहले हमने अपनी मर्जी से किसी भी टीम को चांस दे दिया। उसके लिए हम टॉस करते हैं जिससे कि हमें पता चलता है कि फेयर फेयर वे तरीके से हम उस तरीके से उस गेम को आगे बढ़ाते हैं, ये देखने के लिए कि पहला किसका टर्न होगा। तो यहाँ पर आप देखिए क्या बोला है इसमें आपका आंसर, इसमें उसका सोल्यूशन कुछ ऐसा खास नहीं है, बस आपको एक लैंग्वेज लिखनी है। यहाँ पे आप लिखेंगे it is an equally likely event. सबसे पहले तो आप इसको बताएंगे कि यहाँ पर ये इक्वली लाइकली इवेंट है, क्योंकि हमने क्वेश्चन क्या पूछा है, वाई, ऐसा क्यों करते हैं, तो उसका रीज़न बताएंगे। ये इक्वली लाइकली इवेंट है, therefore both the teams have equal chance of winning the toss. इसलिए हमारे पास जो दोनों टीम्स के हैं वो इक्वल चांस होंगे विनिंग द टॉस, टॉस को जीतने के, क्योंकि दोनों टीम ने जब उसमें से किसी एक ने कॉइन को टॉस करा तो दोनों टीम को पता था कि या तो हम जीतेंगे या हारेंगे। तो यानी कि जीतने के चांसेस, जो उसके विनिंग के चांसेस वो दोनों के बराबर बराबर हुए ना, कोई भी टीम टॉस आपका जीत सकती है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है आपके पास, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको बोला है which of the following can not be the probability of an event. इसमें से कौन सी जो है किसी इवेंट की Probability नहीं है। तो देखो Probability के लिए मैंने आपको बताया था कि जो Probability होती है वो हमेशा आपके पास क्या होती है, किसी भी इवेंट की जो होती है वो जीरो से बड़ी होती है और जीरो के इक्वल होती है। ठीक है, जीरो, कोई भी Probability आपके पास जीरो से बड़ी उसके इक्वल होगी और वन से छोटी और वन के बराबर हो सकती है। ठीक है, हमेशा जो Probability होगी, एक सेकेंड ये थोड़ा सा रॉन्ग मैंने लिख दिया, Probability हमेशा, सॉरी ये रॉन्ग, इसको मत देखिएगा, Probability हमेशा जीरो से बड़ी और जीरो के इक्वल होगी और वन से वन के बराबर और वन से छोटी होगी, ठीक हो गया। तो ये जो Probability होती है या तो जीरो के बराबर होगी, जीरो से छोटी होगी, या फिर वन के बराबर होगी, वन से छोटी होगी। तो यहाँ चेक करते हैं, देखो two by two by three का आंसर कितना आपके पास आएगा। अगर आप इसको चेक करेंगे, थ्री को टू से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल से जीरो बढ़ेगा एंड थ्री सिक्स एटीन हो जाएगा, है ना, एटीन होगा, देन फिर टू आएगा, फिर इस पॉइंट से आप जीरो बढ़ाएंगे, फिर सिक्स आ जाएगा, फिर अगेन सिक्स आ जाएगा, तो पॉइंट सिक्स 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 हो यानी कि यानी कि अप्रॉक्स आपका जीरो पॉइंट सिक्स सेवन आएगा इसका आंसर। तो जीरो पॉइंट सिक्स, देखो जीरो पॉइंट सिक्स जो है आपके पास, ये जो जीरो पॉइंट सिक्स नंबर है आपके पास, ये जीरो से बड़ा है ना। देखो पहले जीरो होगा, फिर जीरो पॉइंट वन होता है, फिर जीरो पॉइंट टू होता है, तो zero point six, zero point six आपको पता चला कि जीरो से तो बड़ा है बट वन से छोटा होना चाहिए, वन से छोटा या वन के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे जीरो से बड़ा और वन से भी छोटा, तो ये आपका करेक्ट आंसर है, ये सही है। लेकिन आपको कैन नॉट बी, कौन सी नहीं होगी वो बताना है। अब यहाँ देखिए वन पॉइंट फाइव, यहाँ पे क्लियर है, देखो वन पॉइंट फाइव तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो वन पॉइंट फाइव यानी कि ये जो वन पॉइंट फाइव है ये वन से बड़ा आ गया, ये जो नंबर है ये वन से बड़ा आ गया। और Probability में क्या कहते हैं कि Probability जो होती है किसी इवेंट की वन के बराबर हो तो चलेगा, लेकिन वन से हमेशा छोटी रहनी चाहिए, वन से बड़ी नहीं हो सकती। तो ये आपका पास नौ, इसका जो इस पूरा ऑप्शन में ये वाला आपका आंसर जो है वो ये करेक्ट होगा, इसको आप टिक कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। वैसे ये रॉन्ग है कि Probability ये नहीं होगी, लेकिन ये आंसर आपका करेक्ट होगा, ठीक है, इसमें इसमें टिक कर देंगे आप। फिफ्टीन परसेंट ये आपका बिल्कुल सही है। फिफ्टीन परसेंट को जब आप ओपन करोगे तो फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड करोगे और इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन फाइव। तो ये भी आपके पास जीरो से बड़ा है और वन से छोटा है। और जीरो पॉइंट सेवन को आप देखेंगे तो जीरो पॉइंट सेवन तो आपका जीरो से बड़ा होता है और वन से छोटा होता है। तो इट मीन्स एक यही है जो कि Probability आपकी किसी इवेंट की नहीं हो सकती है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, इसमें क्या बोला है, Probability ऑफ किसी इवेंट की Probability होने की। देखो पी ई यानी कि एक Probability, कोई इवेंट मतलब कोई घटना पूरी घटी और उसकी Probability इतनी निकल के आ गई जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। Then what is the probability of not E. Not E मतलब Probability ना होने के चांस, उसके नॉट अकरिंग की Probability ना हो, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो आपको एक रिलेशन मैंने बताया था किसी इवेंट के अकर अकरिंग और नॉट अकरिंग के का जो सम होता है वो कितना होता है, वन होता है, यानी कि उसके होने और ना होने का सम वन होता है, जिसमें से आपको एक चीज़ गिवन है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो यहाँ से आप नॉट अकरिंग निकाल निकाल सकते हैं ना इजीली। कैसे निकालेंगे, इस जीरो पॉइंट जीरो फाइव इस संग प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो ये इक्वल के उधर चले जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा। ये सिंप्लीफिकेशन वाला पार्ट यहाँ पे आ गया। तो वन में से देखिए, हम वन में से वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो में से हम माइनस कर देंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, इस तरीके से आप माइनस कर देंगे। तो टेन में से फाइव माइनस हुआ फाइव, यहाँ रहा आपके पास टेन, देन यहाँ कैरी लिया तो, तो यहाँ नाइन हो गया ये। आई थिंक ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, सब्ट्रैक्शन आपको आता है ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव, ये आपका आंसर आ गया। जैसे हम वैल्यू निकालते हैं ना, जैसे हमारे पास एक यहाँ पे एक्स अननोन हमें पता नहीं होता, यहाँ टू होता है इक्वल टू, तो इस एक्स को आप निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, टू आपका राइट हैंड से जाके माइनस होता है ना, सेम थिंग यहाँ पे इधर जाके माइनस हो गया। तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और वीडियो को पॉज करके आप इसको समझ सकते हैं। और इसका इंट्रोडक्शन वीडियो अगर आपने नहीं दी है, नहीं देखी है, तो इसका मैं इसको एंड स्क्रीन में आपको इंट्रोडक्शन वीडियो दिखेगी। और इसके साथ में आपके पास इसकी पूरी प्लेलिस्ट मैं आई बटन में देने वाली हूँ, वहाँ पे से प्लेलिस्ट के थ्रू आप इसका इंट्रोडक्शन एंड उसके जितने एग्जाम्पल्स हैं उसको अच्छे से समझ सकते हैं, जिससे कि आपको ये चैप्टर समझने में आगे ईजी होगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो like, share and subscribe my channel channel and bell icon को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि इस इस चैनल में आपको प्रोजेक्ट रिलेटेड वीडियो भी मैं आप देती हूँ एंड मैथ्स के सिलेबस भी मैं करवा रही हूँ आप लोगों को टेंथ के और नाइन्थ के भी मैंने कुछ कराए हैं। और साथ में आपको इसके नोटिफिकेशन के थ्रू आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेंगे, तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you and thanks for watching.